Rajasthan की करौली धौलपुर लोकसभा क्षेत्र का इलाका परिसीमन से पहले बयाना क्षेत्र में आता था। हालांकि bjp का इस क्षेत्र में पहले दबदबा रहा है, लेकिन हाल में हुए विधानसभा चुनाव में congress ने यहां की आठ में से सात सीटों पर कब्जा कर जबरदस्त वापसी की है। करौली धौलपुर में राजस्थान में दूसरे चरण में Matdaan होगा। यहां से भाजपा ने मौजूदा सांसद मनोज राजौरिया पर फिर विश्वास जताया है। वहीं congress ने संजय जाटव को टिकट दिया है। अनिल जी।
ये चुनाव हालांकि बड़ा रोचक हो गया है। मनोज राजौरिया की एंटी इनकम्बेंसी काफ़ी है इस इलाके में।
जी।
bjp ने पाँच छः बार यहाँ चुनाव जीता है। पहले ये सीट एक्चुअली बयाना हुआ करती थी लोकसभा की सीट, और जगन्नाथ पहाड़िया यहाँ से तीन बार सांसद रहे।
जी।
उससे पहले टीकाराम पालीवाल congress के सांसद थे, जगन्नाथ पहाड़िया सांसद रहे, और बयाना से ये रिजर्व सीट थी तब से शुरू से, अभी भी रिजर्व सीट है।
जी।
अभी ये जाटव को संजय जाटव को टिकट दिया और मनोज राजौरिया bjp से है।
जी।
तो मनोज राजौरिया की जो नामांकन की सभा थी वो बहुत कमज़ोर थी। vasundhara राजे खुद गई नामांकन भराने आना की। अब वहाँ पर चूंकि congress ने बैरवा को टिकट नहीं दिया, इसलिए थोड़ा सा बैरवा समाज को एक आपत्ति थी। और Bharatpur में भी जैसे कोली, बैरवा और जाटव, ये तीन बड़े समुदाय यहाँ पर हैं। और ये इलाका वो है जहाँ जातिवाद बहुत प्रिवेल करता है, और मेव भी हैं, कुछ दूसरे समुदाय के लोग भी हैं। तो जातिवादी हवा सबसे ज़्यादा Bharatpur और करौली धौलपुर और दौसा, इन तीन सीटों में बहती है। और इनमें मीणा वोट भी हैं काफ़ी, गुजर वोट भी काफ़ी हैं। तो ये Bharatpur भी जाटव को टिकट दिया congress ने, यहाँ भी जाटव को दिया। तो congress ने क्या सोची समझी थी रणनीति प्ले की है, ये अभी समझ से बाहर है। लेकिन यहाँ से धन सिंह रावत, धन सिंह जाटव एक बार रह चुके हैं bjp की टिकट पर सांसद, गंगाराम कोली रह चुके हैं bjp टिकट पर सांसद, और कोली कई बार रहे। तो इसलिए ये इन दोनों इलाकों में बीएसपी का भी प्रभाव है।
जी।
बहुजन समाज पार्टी यहाँ से पहले विधानसभा की सीटें भी जीतती रही। हालांकि इस बार तो सात सीटें congress पास है, आठ में से चार करौली जिले की सीटें हैं, चार धौलपुर जिले की सीटें हैं, आठ में से bjp पास केवल एक सीट है और सात सीट congress पे, बहुजन समाज पार्टी की कोई सीट नहीं है।
जी।
लेकिन फिर भी बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी जब खड़े होते हैं तो वो अंबेडकर के नाम पर, कांशीराम के नाम पर, बहन मायावती के नाम पर वोट मांगते हैं और कहीं ना कहीं कंसोलिडेट करते हैं जातिवाद के आधार पर और एस सी वोटर्स को जो congress के वोटर हैं, तो डैमेज करते हैं वो congress को।
जी।
लेकिन आजकल क्या है कि ज़्यादातर जब लोकसभा चुनाव होता है, विधानसभा चुनाव डिफरेंट होता है, लोकसभा चुनाव होता है तो आदमी को नेशनल सोच थोड़ी सी डेवलप करती है, इसकी प्रिवेल करती है, लगता है कि देश में सरकार बनानी है, तो वो ये देखता है कि यार हमारे वोट देने से कहीं bjp ना जीत जाए, जो bjp विरोधी हैं वो ये देखते हैं कि हम बीएसपी वोट दें कहीं bjp ना जीत जाए।
जी
कुछ होते हैं जो बिल्कुल जातिवाद में बह जाते हैं। तो बीएसपी की ऐसी यूं जड़ें नहीं है, लेकिन जातिवाद के आधार पर खड़ी पार्टी है वो, और उस पर बहुत सारे लोग वोट दे जाते हैं। तो वो कितना डैमेज करती है congress को, इस पर निर्भर करेगा congress का भविष्य यहाँ पर।
जी। यहाँ के लिए जो आपने कहा कि जो मनोज राजौरिया मौजूदा सांसद हैं, उनके प्रति थोड़ा सा लोगों में नाराजगी भी है, बहुत ज़्यादा उन्होंने कुछ काम नहीं कराए, और लेकिन vasundhara राजे जी का ये गृह क्षेत्र है, धौलपुर जुड़ा हुआ है, तो क्या उनका प्रभाव कुछ काम करेगा?
जी हाँ, करेगा काम। उन्होंने तो नामांकन भी भरवाया, गई भी हैं वहाँ पे और जाएंगी, आगे भी जाएंगी, प्रचार करने भी जाएंगी।
जी
पर वो धौलपुर शहर की सीट पे कर लें जो करना है, बाकी कोई ग्रामीण इलाकों में ऐसा नहीं कर सकती हूँ कि वो उनके कहने से ग्रामीण बिल्कुल इधर से उधर हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता।
जी।
और धौलपुर के करौली की भी चार सीटें हैं, सपोटरा भी है इसमें, टोडा भीम भी है इसमें, करौली भी है, तो ये सब सीटें हैं। तो इसलिए ये इधर बाड़ी बसेड़ी है, तो ये ऐसी सीटें हैं जहाँ पर आप ये ये शहरी वोटर नहीं है, बयासी परसेंट वोटर यहाँ ग्रामीण है इस सीट पर। और ग्रामीण सोच में और शहर की सोच में बहुत फर्क है। और ग्रामीण इलाके में वैसे modi modi नहीं कर रहा आदमी जैसे शहरों में कर रहा है।
जी जी।
जो टीवी चैनल को देख देख कर modi modi करने लगा ना सोशल मीडिया से
क्योंकि वहाँ वहाँ पे सोशल मीडिया का सोशल मीडिया का इतना प्रभाव शायद अभी नहीं है ग्रामीण क्षेत्रों में, इतना नहीं है।
है, लेकिन इतना नहीं है। नौजवान पीढ़ी में है, ठीक है, नौजवान पीढ़ी देखती है सोशल मीडिया, सब करती है, पर वो ग्रामीण क्षेत्रों में भी modi modi ऐसा नहीं हो रहा, क्योंकि जो modi modi करने वाले लोग हैं वो सोशल मीडिया से और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से, टीवी चैनलों से, इनसे उनकी कंडीशनिंग हुई है दिमाग की, कंडीशनड हो गए वो दिमाग उनके, वो दूसरी बात सुनते थे भक्त हो गए वो।
जी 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 जी।
तो modi भक्तों की फौज ग्रामीण इलाकों में थोड़ी कम है, और मुझे लगता है कि इसलिए इन सीटों पर चुनाव कंटेस्ट का होगा और इसमें congress का पलड़ा दोनों सीटों पर, दौसा भी मैंने पहले जिक्र किया और करौली धौलपुर भी किया, ये वो सीटें हैं जहां पर अधिकांश विधायक भी congress के हैं या congress के साथ हैं, निर्दलीय हैं तो, और जनता ने अठारह के चुनाव में इनको अच्छा वोट दिया congress को, और मुझे लगता है कि ये दोनों सीटें सीटों का इस वक्त पलड़ा congress तरफ भारी है।
जी
चुनाव है, संघर्ष होगा, कुछ भी परिणाम हो सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं कौन डालने आता है, क्योंकि चुनाव का नतीजा तो डले हुए वोटों पर निर्भर करता है, सड़क पर नारा लगाने वालों से निर्भर नहीं करता, आम सभा में आने वालों पर निर्भर नहीं करता।
जी। जी।
वो अमित शाह आए, उनकी पूरी रैली हो गई जबरदस्त दौसा में, किरोड़ी दोनों किरोड़ी साथ हो गए, पर इसका it doesn't matter, matter ये करता है कि बूथ पे कौन जाके वोट डालता है, वो किस तरह के लोग कितने वोट डालते हैं, ये निर्भर करता है। तो वोटिंग के दिन वोट डलवाने वाली मशीनरी किसकी एक्टिवेट होती है, इस पर भी निर्भर करेगा चुनावों का परिणाम।
कुल मिला के लेकिन यहाँ का जो मतदाता है वो भी भंवर जाल में फंसा हुआ है। congress स्थानीय मुद्दों को हवा दे रही है और भाजपा राष्ट्रीय मुद्दों को उछाल रही है। और वो क्या सोचता है, क्या सोच के वोट डालता है, ये तो छह मई को पता चलेगा। अनिल जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi एक बार फिर थोड़ा सा श्री राम भक्त हो चले गए हैं, उन्होंने श्री, जय श्री राम के नारे लगवा दिए।
आज अयोध्या में उनकी सभा थी, अयोध्या से थोड़ा सा दस बारह किलोमीटर दूर कहीं। समापन के वक्त उन्होंने जय श्री राम का नारा लगवाया, फिर जय जय श्री राम, फिर जय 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 श्री राम।
जी
तो वो <laughs> उन्होंने अपनी जो सभा का समापन था वो ऐसे मोड़ पे ले कर दिया, अयोध्या में आकर मैं धन्य हो गया आज, यहाँ से शुरू किया था और जय श्री राम के नारे पे।
जी
तो चुनाव का को जो टर्न देना चाहते हैं वो दे लेते हैं, और उन्हें महारत हासिल है कि वो जो दिशा देना चाहते हैं वो दिशा दे देते हैं जनमानस को।
जी।
तो वो उन्होंने आज फिर एक नई दिशा दे दी, जिसका जिक्र अभी पिछले दिनों बहुत कम था, लेकिन आज अयोध्या में, यूपी में चुनाव अभियान के दौरान उन्होंने कर दिया वो काम जो शायद वो सोच के गए होंगे करने की। और अब वो राम मंदिर का मुद्दा हो ना हो, लेकिन जय श्री राम जय जय श्री राम तो उन्होंने करके एक हिंदी वोट हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण जो यूपी में करना चाहती है bjp, ये उसी का एक हिस्सा है। और मुस्लिम वोट को चाहे bjp ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली अखिलेश मायावती के गठबंधन से congress को दूर रखवा कर ये मैनेज कर दिया कि मुस्लिम वोट डिवाइड होगा, एस सी का वोट डिवाइड होगा और bjp का वोट कंसोलिडेट होगा। ये जो ध्रुवीकरण वोटों का होगा, इससे ही bjp की राह बनेगी, ऐसा लगता है। विधानसभा चुनाव में भी ऐसे ही ध्रुवीकरण ने bjp की राह बनाई थी।
जी। अनिल जी, मायावती जी का भी एक दौरा होना है यहाँ पर, उनकी भी सभा होनी है, क्या उसका कुछ लगता है आपको प्रभाव प्रदेश के अंदर कहीं आपको दिखाई देगा?
जी, Alwar में करके गई हैं वो सभा।
जी।
Alwar में अच्छी सभा हुई थी उनकी, और उनकी सभा की वजह से भंवर जितेंद्र सिंह को चिंता लगी है।
जी।
और वहाँ पर भी बसपा का कैंडिडेट है इमरान, वो बिल्डर भी है, साधन संपन्न भी है, मेव भी है, और मेव प्लस एस सी एस टी के वोटों का अगर कोई कॉम्बिनेशन बनता है तो congress को बहुत भारी नुकसान हो सकता है। तो भंवर जितेंद्र सिंह आज इस चिंता में थे, हैं, मतलब कि वो बीएसपी की जो सभा हुई मायावती की, वो कितना इम्पैक्ट छोड़ती है, उसको रिपेयर करने में लगे हुए हैं वो।
जी। जी।
आज गहलोत जी भी इस तरफ गए हैं, गोविंदगढ़ गए हैं, और काफ़ी दो तीन दिन में अब जो चुनाव प्रचार होगा वहाँ पर एग्रेसिव होगा काफ़ी।
जी।
और जो भंवर जितेंद्र सिंह, उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती यही है कि बीएसपी के प्रत्याशी को अपने वोट काटने से ज़्यादा से ज़्यादा रोकें।
जी।
जी।
चलिए, आज सत्ता संग्राम में हमने बात की करौली धौलपुर सीट की और दौसा सीट की, और अनिल जी का मानना है कि फिलहाल का जो आ, हम माहौल देखते हैं दोनों सीटों पर congress का पलड़ा थोड़ा भारी है। फिर मिलेंगे सत्ता संग्राम में, आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।